एक बार की बात है, एक हरियाली से भरे और जादू जंगल में एक चतुर लोमडी जिसका नाम फैलिक्स और एक भोला भाला भालू जिसका नाम बेंजी था। वे सबसे अच्छे दोस्त थे, हमेशा जंगल में साथ घूमते, खेलते और कहानिया सुनाते थे। जंगल के दूसरे जानवर उनकी दोस्ती की प्रशंसा करते थे, और अक्सर उनसे सलाह मांगते थे। GC1, प्रेता ये दूरी तूसौरी जूला जूामै कन प्रश एंगार जून्यूस्त पूमते, जूप्स यह सून्साूरी उ दूस्ध इंढ रंगल इनटिस्संसेरी फॉर अवॵू यह मुआ और जूमाने सूभी जुज तू और श्यूस्तवे दितीश To convert this story into Hindi, select Hindi language and paste the story into the text box. Then, convert this story into Hindi. This Hindi story will be used for our story audio. Step 2. Create Images Using Bluevillow AI Tool To create images using Text-to-Image AI, we will be using a free tool called Bluevillow, which specializes in generating images based on text prompts. You can also use other tools such as ClipDrop.co and Playground AI Tool. Here, in Bluevillow just type in Imagine and paste the copied story. And it will generate images based on the story. Now our images are ready to use. If you want to learn more about the Bluevillow AI Tool and Playground AI Tool, you can watch our videos. Check the links in the description or click the i button. Step 3. Generate a voiceover To create a voiceover, we will be using the Eleven Labs AI Voice Generator. First, select the voice Antony and then choose the Model 11 Multilingual V1. Next, paste the Hindi story into the text box and click on the Generate button. Wait for a few seconds for the voiceover to be generated. Once it's ready, you can download the audio by clicking on the Download button. Step 4. Edit the story video With our story and images ready, it's time to combine them into a video. We will be using the Canva Tool for this step. Upload the story images and audio from your system. Once the images and audio are uploaded, proceed with the editing. Add transitions and animations to a video like this. We will be using the Canva Tool for this step. और अक्सर उनसे सलाह मांगते थे। एक दिन फेलिक्स और बेंजी ने एक हजाने की खोज करने का फैसला किया। उन्होंने सुना था कि जंगल के बीच में एक हजाना छिपा हुआ है। वे बहुत उतसाहित थे और उन्होंने खोज शुरू कर दी। वे एक पुराने नक्षे का उपियोग करके जंगल में घूमे। उन्होंने घने जंगलों, गहरी जीलों और उची पहाडियों से गुजरे। उन्हें कई चुनौतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ा। लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। वे अंततह खजाने के स्थान पर पहुँचे। उन्होंने एक सुन्दर पत्थर पाया, जिस पर लिखा था, असली खजाना वह दोस्ती है जो तुम डोनों में हैं। पहले तो उन्हें समझ नहीं आया, लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास हुआ कि उनकी दोस्ती ही वह असली खजाना थी, जिसकी वे तलाश में थे। जिन उ जंगल के अन्य जानवरों के साथ अपने खोज का खुलासा करेंगे। उन्होंने सभी को दोस्ती की सुंदर्ता को मनाने के लिए एक भव्य दावत का आयोजन किया। जानवर सभी जमा हो गए और जब वे सभी एक साथ भोजन करते हुए, उन्हें पत्थर पर लिखे हुए संदेश की कहानी सुनाई, उस दिन से जंगल एक खुशहाल और सदभाव पून स्थान बन गया। जानवरों ने सीखा कि उन्हें अपनी दोस्ती का मूल्य रखना चाहिए और फैलिक्स और बेंजी जैसे दोस्तों के साथ मिलकर चुनौतियों का सामना करना चाहिए। और इस तरह चतुर लोमडी और भोले भालू की कहानी दूर दूर तक फैल गई। और यह एक अजब औ सबसे मूल्यवान धन वे दोस्त हैं जिन्हें हम अपने दिल में रखते हैं।